कि अपने फ्रेंड रेड डेमन की खुद को मदद करने के लिए बोलता है, लेकिन इसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि रेड डेमन वास्तव में देहाचा का भाई था। रेड डेमन की सच्चाई जानकर सभी पूरी तरह से हैरान थे, और फिर इसके बाद देहाचा के कहने पर उन सभी को बंदी बना लिया जाता है। और इसके बाद देहाचा उन सभी लोगों के सामने उस नौ सत्रह वेपन को आग में जला देता है, ताकि आगे कोई भी उसकी मदद से उसे हरा न सके। देहाचा अपने भाई रेड डेमन पर बहुत गुस्सा था, क्योंकि उसे लगता था कि एक इंसान से प्यार करने की वजह से ही उसके भाई ने उसे धोखा दिया, इसीलिए वो रेड डेमन की गर्लफ्रेंड को उसके सामने ही मार देता है, क्योंकि वो चाहता था कि रेड डिमन उसके लिए अपनी इंसानी गर्लफ्रेंड की यादों से लौट आए। अपनी गर्लफ्रेंड की मौत से रेड डिमन काफ़ी गुस्सा था, इसीलिए वो देहाचा को फाइट करने के लिए चैलेंज करता है और उनके बीच में एक खतरनाक फाइट होती है वहाँ पर। अब क्योंकि देहाचा रेड डिमन से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था, इसीलिए वो उसे बहुत बुरी तरीके से मारता है। ओट इधर अब धीरे धीरे उस आग की तरफ़ बढ़ने लगता है जिसमें नौ सत्रह जल रहा था, क्योंकि वो सिर्फ़ उसी की पावर की मदद से ही देहाचा को हरा सकता था। लेकिन देहाचा।